bgmi में बहुत ही जल्दी 3.0 का update आने वाला है, जिसमें बहुत सारे मज़ेदार फीचर मिलते हैं। ये सब ढेर सारे जो भी फीचर मिलते हैं वो आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो घर हवा में उड़ रहे हैं और बहुत कुछ मिलता है भाई, बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। 3.0 का update जो है आपको मैप के अंदर ऐसे ढेर सारे बॉक्स मिल जाएंगे जिनको आप ओपन करते हो तो आपके पास लेवल थ्री की लूट मिल जाएगी। यहाँ पे देख सकते हो सब कुछ। और आपको ये प्रॉक्सी डिवाइस भी मिलता है जिससे आपकी जो कैरेक्टर की है एक प्रॉक्सी इमेज बन जाएगी, जिससे आप देख सकते हो, एनिमीज का पता लगा सकते हो। और आपको ऐसे कुछ स्ट्रक्चर भी मिल जाएंगे पूरी सिटी में इरेंगल मैप के अंदर, जो कि बहुत ही मज़ेदार है। आप देख ही सकते हो ये जो बहुत ही मज़ेदार है। और हाँ, आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ, कमेंट जरूर करना आपको ये update कैसा लगा। अगर आप बात करें ये कब तक आने वाला है तो हमें एक्सपेक्टेड है कि 25 जनवरी तक आ सकता है, लेकिन ये अभी कुछ कंफर्म नहीं है, उसके आसपास आ चक, आ सकता है। और ये जैसे ही कंफर्म होता है मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। और भाई ये जो थीम होने वाला है ना वो काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। जो थीम का नाम होने वाला है वो काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। यहाँ पे थीम का जो नाम होने वाला है शैडो फोर्स थीम मोड होने वाला है। और यहाँ पे आपको इसकी में आप एक निंजा बन के खेलोगे। ये देखो प्रॉक्सी डिवाइस है, जैसे मैंने फेंका यहाँ पे आपकी एक प्रॉक्सी जो है कैरेक्टर की एक इमेज क्रिएट हो जाएगी, जिसे आप देख सकते हो। यहाँ पे किसी को डैमेज आप नहीं दे सकते हो, ठीक है, डैमेज आप नहीं दे सकते हो किसी भी एनिमी को। इससे आप देख सकते हो एनिमी कहाँ पे है और क्या कर रहे हैं, और बहुत कुछ मज़ेदार चीज़ है इसमें। तो नेक्स्ट फीचर देखते हैं भाई। तो यहाँ पे देखो ये अभी इसका टाइमर होता है, थोड़े टाइम में ये ख़त्म हो जाता है। फिर यहाँ पे जो होता है ना भाई ये मज़ेदार है। ये जो होने वाला है ना ये होने वाला है स्काई टेदर हुक, जिससे आप भाई किसी भी बिल्डिंग, ऊंची ऊंची बिल्डिंग पे भाई इजीली से क्लाइंब कर सकते हो। ये जो है स्काई टेदर हुक, इससे मैं आपको ऊंची ऊंची बिल्डिंग पे क्लाइंब करके बता देता हूँ। जैसे पहले हमें स्पाइडरमैन में मिलता था ना वहाँ, वैसे ही आप इससे भी क्लाइंब कर सकते हो जिस चाहे बिल्डिंग पे, जो कि बहुत ही मज़ेदार फीचर है। तो भाई मज़ा आने वाला है, तो बस जल्दी जल्दी आप वेट करो और बहुत जल्दी ही आ जाने वाला है। अगर आप किसी घर में ऐसे फेंकते हो तो आपका जो प्रॉक्सी डिवाइस होता है वो काम नहीं करने वाला है, ठीक है। देखो यहाँ पे ऐसे काम नहीं करेगा, आपको खुले जगह में घर में आप फेंकोगे तो वहाँ पे स्पेस होना चाहिए, तभी ये जो आपका प्रॉक्सी डिवाइस है ये काम करेगा। अगर कोई इनमें फायर कर देता है तो आपका ये प्रॉक्सी डिवाइस तुरंत ख़त्म हो जाएगा, ओके। यहाँ पे और इसकी कुछ टाइम लिमिट्स भी है जो कि बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। और भी फीचर अभी जो है मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे जो स्ट्रक, यहाँ पे जो बिल्डिंग्स मिलती है ना वहाँ पे जो मज़ेदार है भाई। और ये यहाँ पे देखो हमारे पास कटाना है, ठीक है, जो हमें भाई गजब, इसका गजब फीचर है। देखो कटाना से आप किसी को फायर दे सकते हो और कोई भी एनिमी आपके ऊपर फायर करता है तो कटाना एक बुलेट प्रूफ शील्ड बना देती है, जिससे आपको 10 सेकेंड तक कोई भी एमओ नहीं लगने वाली है, ठीक है। अगर आपके पास कटाना है, ये इरेंगल में इजीली से आपको लूट में मिल जाएगी, जो कि बहुत ही मज़ेदार है। और यहाँ पे कुछ अभी हम जॉर्जो पुल में यहाँ का स्ट्रक्चर जो है देख सकते हो आप। अभी मैं मैप भी दिखाऊंगा। यहाँ पे एक वेयर हाउस मिलता है, ये जो लॉक अभी मैप में दिखाऊंगा, वहाँ पे लॉक है। ये जो जिपलिंग जिप लाइन है ना, उससे आपके यहाँ पे चार होते हैं, उसे आपको ये तोड़ना होता है, ठीक है। ये चार आप तोड़ोगे तो ये वेयर हाउस अनलॉक हो जाएगा। अभी मैंने दो तोड़ दिए हैं और एक तोड़ने में कम से कम भाई आपका एक मैग आई मीन चालीस पचास एम ओ लग जाएगी। यहाँ पे देखो प्रॉक्सी इमेज बना रखी है मेरे एक टीममेट ने, तो ये अभी मैं सारा तोड़ के दिखा देता हूँ। ये जो जिप लाइन है ये चार होते हैं, देख लेना कहाँ कहाँ कनेक्शन है, तो उसे आपको तोड़ना पड़ेगा। मैंने गलत तोड़ दिया, ये वाला था। तो यहाँ पे देखो अभी बस ये देखो ये हो गया। अभी एक और बचा है ये वाला। अभी आपको जैसे ही तोड़ूंगा देखो यहाँ पे जैसे आप इसे अनलॉक करोगे यहाँ पे लेवल थ्री की लूट मिलेगी और ढेर सारी चीज़ें आपको मिलने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पे ये टूट गया, ठीक है। अब ये देखो ये खुलने लगा, जैसे हमने चारों तोड़ दिया ना भाई ये पूरा खुल जाएगा। और ये बहुत ही यूनिक है गाइस, बहुत ही यूनिक है, जो कि बहुत ही मज़ेदार है। यहाँ पे ये देखो पूरा अनलॉक हो चुका है यहाँ पे। अभी यहाँ पे देखो यहाँ पे ये भी मिल जाएगा ये बॉक्स, जैसे ही इसे ओपन करते हो भाई इसमें आपको बहुत ही सारे चीज़ मिलने वाले हैं। लेवल थ्री की आई मीन लूट मिलने वाली है सब कुछ। और यहाँ पे आपको स्कोप और प्रॉक्सी डिवाइस भी मिल जाएगी और इस कैबलिंग हुक भी मिल जाएगा, जिससे आप इसे यूज करके ऐसे ऐसे कुछ कर सकते हो, जो कि बहुत ही मज़ेदार है। और इसमें पाँच सेकेंड का टाइमर लगता है, आप अगर एक बार यूज़ कर लेते हो तो पाँच सेकेंड का टाइम लगेगा। ये देखो कटाना से हम कैसे, इसका जो फीचर है ना गजब मज़ेदार, इससे डैमेज ही नहीं हुआ मुझे। अगर दस सेकेंड तक कोई एनिमी फायर करता आपसे स्नाइपर से या यार से, तो कोई आपको वहाँ पे डैमेज नहीं होने वाली है। ये देखो दूर से कैसे मारता हूँ मैं कटाना से, मैं दूर हूँ इस टीममेट से। ये देखो बिल्कुल कटाना से आप भाई बहुत ही मज़ेदार है। इसके फीचर अभी चलाना सीखना पड़ेगा मैं, जो कि आपको एक निंजा बनाता है, काफ़ी मज़ेदार है। अब शॉप में चलते हैं, आपको दिखाता हूँ शॉप में क्या क्या मिलने वाला है। ओके, तो शॉप में जब आओगे यहाँ पे नीचे आपको यहाँ पे, तो यहाँ पे देखो आपको कटाना मिल जाएगी और प्रॉक्सी डिवाइस भी मिल जाएगा। यहाँ पे देखो प्रॉक्सी डिवाइस है यहाँ पे, और भाई बहुत ही मज़ेदार है यहाँ पे। मुझे आप यहाँ से सब चीज़ें बाई कर सकते हो बिल्कुल ईजिली से, लिमिटेड होता है जो प्रॉक्सी डिवाइस है ये लिमिटेड है, और स्ट्रैंगलिंग हुक भी है। और आपको इरेंगल मैप के अंदर कुछ ऐसे यहाँ पे मिलेंगे, कुछ ये जो गाड़ी मिलती है ना यहाँ पे ऐसे भी प्लेस आपको मिलेंगे इरेंगल के अंदर, जो कि बहुत ही मज़ेदार है। जैसे आप गाड़ी को ड्राइव या इन करते हो तो उसमें से भी आपको लूट मिलेगा। और ये बहुत ही इरेंगल में ढेर सारे जगहों पे ऐसे ऐसे प्लेस हैं। और अब और भी मज़ेदार है, अगर आप किसी भी गाड़ी में बैठे हो या किसी भी व्हीकल में हो तो आप उसमें पहले मेडिकिट या कुछ नहीं यूज़ कर सकते कर सकते थे, लेकिन आप इसमें बैंडेज यूज़ कर सकते हो। देखो मैं बैंडेज यूज़ कर पा रहा हूँ, इसमें आप बैंडेज और ड्रिंक्स यूज़ कर सकते हो और आप इसमें भाई मेडी किट या फर्स्ट किट नहीं लगा सकते हो। यहाँ पे देखो मैं बैंडेज अभी लगाता हूँ, यहाँ पे मैंने इंजेक्शन भी लगा लिया है।
Location.
तो आप बस इसमें मेडी किट, फर्स्ट किट ये सब यूज नहीं कर सकते हो। बाकी एनर्जी ड्रिंक भी आपको देख दिखा देता हूँ, आप एनर्जी ड्रिंक भी यूज कर सकते हो ड्राइव के टाइम, सेम टाइम पे दोनों कर सकते हो आप लोग, जो कि बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। पहले आपको अगर जोन में थे तो आपको रोक के गाड़ी रोक के बैंडेज यूज़ करने पड़ते थे, तो अब आपको ऐसा कुछ नहीं करना पड़ेगा। और इसके फीचर्स कुछ दिखा देता हूँ आपको, यहाँ पे कुछ सब मेंशन है, ये देख सकते हो आप पूरा जो इसका फीचर है ना वहाँ पे सब मेंशन है। और जैसे यहाँ पे आओगे ना भाई गेम स्टार्ट होने से पहले, तो आपको ऐसा कुछ इंटर यहाँ का थीम मिलने वाला है जो कि बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। और ये अपडेट बहुत जल्दी आने वाला है, तो भाई मज़ा आने वाला है। ये अपडेट जैसे ही bgmi में आएगा तो आप लोग खूब इंजॉय कर पाओगे, जो कि बहुत ही अच्छा है भाई। ये अपडेट थोड़ा हट के है, तो यहाँ पे इसके फीचर देख लेते हैं और मैप भी दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। मैप देख सकते हो यहाँ पे आप, मैंने मैप भी दिखा दिया है, जो 3.0 का अपडेट आएगा उसमें कैसा मैप होने वाला है वो भी दिखा दूंगा। मैं फिर से आपको दिखा देता हूँ अच्छे से कि कैसा होने वाला है पूरा। तो ये हमारा गेम स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पे अब मैप दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। तो मैप देख सकते हो, अब कुछ ऐसा मिलना है आपका एरेंगल का मैप, और यहाँ पे कटाना है, और यहाँ पे भाई स्टैंगलिंग हुक है और प्रॉक्सी डिवाइस भी है, आपको यहाँ पे यूज कर सकते हो, देख सकते हो आप लोग, सब कुछ यहाँ पे मेंशन है। आप लोग इंग्लिश में लिखा, इंग्लिश में लिखा हुआ है, आप लोग पढ़ चुक पढ़ सकते हो। और यहाँ पे भाई जॉर्जो पुल में जब आओगे ना, जॉर्जो पुल सिटी में, तो भाई वहाँ के जो बिल्डिंग स्ट्रक्चर है ना वो वहाँ पे देख सकते हो चेंज हो चुके हैं।
Marked a location.
और यहाँ पे ब्लैक ब्लैक जो है वो मेटल की कुछ चीज़ें हैं बिल्डिंग्स पे, तो बहुत ही मज़ेदार है, कुछ यूनिक है। जब आप अपडेट आएगा तो ज़रूर देख लेना। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ऐसे जब भी कोई अपडेट आएगा तो मैं आपको बता दूंगा भाई, और जल्दी ही आने वाला है, तो बस थोड़े दिन ही आपको वेट करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बस आज की वीडियो में इतना ही। आप लोग ख्याल रखिएगा अपना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।